छोड़ के आते हैं उन्हें उनके गाउं, अब वो बे सहारा नहीं है? यह जवाब है सोनू सूद का अब बम शंकर मिश्र जी को, जिन्होंने अपनी ट्विट में लिखा था सोनू भाई कुछ लोग विरार में बे सहारा हैं और उन्हें गाउं जाना है कृपया, किसी तरह इन लोगों को मुंबई से बिहार पहुचा दीजिए, आपकी बहुत महरबानी होगी भाई ट्विटर के साथ साथ सोनू सूद लोगों के दिलों में इसकदर बस गए हैं कि लोग अपना प्यार और आशिरवाद अलग-अलग अंदाज में उन्हें भेज रही हैं कई लोगों ने तो सोनू की पेंटिंग पोट्रेट बना कर पोस्ट की है किसी ने गाना गा कर सोनू के काम की तारिफ की है सोनू सुद जैसा नहीं है कोई इंसान है कोई इंसान दुखियों का दुख बाटते इन सबी फैंस का सोनू ने अपने अनुके अंदाज में शुक्रियादा किया है किसी को आभार तो किसी के लिए लिखा है भाई आप गजब कलाकार हो एक व्यक्ति ने तो पेंटिंग बना कर उस पर लिखा है कि पीर पर आई जो हरे वही है सच्चा पूत सोनू सूद ने अपना जवाब दिया कि आजाओ मुंबई जब घर छोड़ कर आ सकता हूं तो घर से ला भी सकता हूं दोस्त भावनाओं की साचेदारी में चेतना ने अपनी पेंटिंग से जैसे जान डाल दी चेतना ने सोनू ही नहीं बलकि उनकी मा की तस्वीर का स्कैच बना कर पोस्ट किया और लिखा है कोरोना की इस लडाई में लोगों का आत्मों विश्वास बढ़ाने के लिए उनकी हिम्मत बनाये रखने के लिए सोनू सूद बॉलिवूद के कई सेलेब्रिटीज और क्रिकेटर्स ने मिल कर बी स्ट्रॉंग सॉंग लाँच किया है इसी के साथ उन्होंने लोगों से अपील भी की है कि जाल साजों के चंगुल में ना आए और उन्हें ट्विट कर कहा है कि दोस्तों जो भी सेवा हम श्रमिकों के लिए कर रहे हैं वो बिलकुल निश्वल्ख है आपसे अगर कोई भी व्यक्ती मेरा नाम लेकर पैसे मांगे तुम मना कर दीजिए और तुरंत हमें या करीबी पुलिस अफसर को रिपोर्ट कीजिए साथ ही उन्होंने कुछ स्क्रीन शॉट्स भी शेयर किये तो दोस्तों सावधान भी रही है क्योंकि इस धर्ती के इतिहास के कुछ पन्नों पर मानवता के ऐसे क्रूर उधारन भी देखने को मिल रही हैं जो अपने मानव होने पर भी प्रश्न चिन लगा चुके हैं